हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I think you guys are good. Welcome करती हूँ मैं आप सभी का अपने channel study with Deepa Saini में। आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो फिफ्टी आई थिंक आपके थर्टी फोर क्वेश्चंस की एक क्लास है। और जो ये थर्टी फोर जो आपके क्वेश्चंस हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। और आपका आ, जैसे कि अभी आपका एच टेट का पेपर भी है और उसके आगे भी आपके K V S D triple S B के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो उन सब के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाली है। सो केयरफुल होके देखना। ये मिक्सअप वीडियो है, आप इसका इस वीडियो में आपको भौतिक भूगोल और Geography of India दोनों ही देखने को मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपनी आज के क्वेश्चंस, आज के वीडियो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कोयले का सबसे बड़ा भंडार किस राज्य में है? भारत की बात हो रही है ये बिहार में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में। तो अगर कोयले की भंडार की बात करें तो झारखंड में है। बट अगर आपसे पूछें कि भारत के किस राज्य में या ट्वेंटी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग भारत का कौन सा राज्य नंबर वन पर है कोयले के उत्पादन में, तो वो आपका उड़ीसा होगा। भंडार में पूछ रहा है तो भंडार में झारखंड है। तो क्वेश्चन की सेंस को समझा करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को क्या कहते हैं? ये मैंने भी करवाई हुई है अपनी वीडियो में। तट हैं ये आपके कोकण तट, कोरोमंडल तट, पूर्व तट, मालाबार तट। तो जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का तटीय भाग कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? ऑप्शन है आपके आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु। अब देखो वैसे तो आपके गुजरात की गुजरात की जो तट रेखा है सबसे लंबी है, बट यहाँ ऑप्शन में गुजरात है ही नहीं, तब राइट आंसर रहेगा आपका आंध्र प्रदेश, क्योंकि सेकंड नंबर पर आंध्र प्रदेश की सबसे लंबी है। Next question number four, Sundarban के जो डेल्टा है हमारा, गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का डेल्टा है सुंदरवन, इसके जंगलों को क्या कहते हैं? गुल्म, स्क्रब जंगल, मैंग्रोव, पर्णपाती जंगल या टुंड्रा। तो मैंने आपको पहले भी बताए थे जो डेल्टाई वन है उन्हें मैंग्रोव वन के नाम से जाने जाते हैं, तो राइट आंसर रहेगा मैंग्रोव। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन सा राज्य नर्मदा नदी की घाटी का हिस्सा नहीं है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। देखो जो नर्मदा नदी किन किन राज्यों में बहती है आपकी, सिंपल सी बात है, महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश, इन तीनों में नर्मदा बहती है, बट राजस्थान तक थोड़ी ना नर्मदा जाती है, राजस्थान तो काफ़ी ऊंचाई पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किसको भारत का पारिस्थितिक तृप्त स्थल कहा जाता है? यानी ये लगा लो कि पारिस्थितिकी आपकी जो जैव विविधता वो सबसे ज़्यादा भारत के किस स्थान पर है? तो ऑप्शन है पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पश्चिमी हिमालय, पूर्वी हिमालय। तो किसमें? पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट भारत का पारिस्थितिक तृप्ति स्थल कहा जाता है। ईवीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है पीआरटी स्टूडेंट के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सी नदी ज्वार नद मुख बनाती है? तो कौन सी रिवर आपका ज्वार नद मुख बनाती है? गंगा, ताप्ती, गोदावरी, महानदी। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया था और एग्जाम में भी बहुत पूछा जाता है।
आपकी दो रिवर ऐसी है भारत में, एक तो है भैया आपकी नर्मदा और एक है ताप्ती। ये दोनों रिवर ऐसी है जो ज्वार नद मुख बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती। तो इसका राइट आंसर होगा ताप्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कोंकण रेलवे की लंबाई कितनी है? ये क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम में। कोंकण रेलवे की लगभग लंबाई कितनी है? इसका राइट आंसर रहेगा 760 kilometre. D triple S B में यह क्वेश्चन पूछा गया था, कोंकण रेलवे की लंबाई 760 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का निम्न में से कौन सा तट प्रचंड उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सर्वाधिक दुष्प्रभावित है? मालाबार तट, आंध्र तट, कोंकण तट या गुजरात? तो राइट आंसर रहेगा आंध्र। आप देखते भी हो न्यूज़ में उड़ीसा और आंध्र प्रदेश जो इनका तटीय इलाका है वहाँ पर सबसे ज़्यादा भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, संसार में भारत पहले स्थान पर है किसमें? निकिल के उत्पादन में, यूरेनियम के उत्पादन में, माइका के उत्पादन में या मैग्नीज के उत्पादन में? तो इसमें तो माइका के उत्पादन में दिया हुआ है, पर अगर करंट का आप डेटा उठाओगे ना तब आपका माइका के उत्पादन में अब भारत का नंबर वन रैंक नहीं है। ठीक है, अब कोई और कंट्री है माइका में इंडिया नंबर वन नहीं है, बट ये पहले के अकॉर्डिंग काफ़ी साल पहले भारत काफ़ी साल से माइका के उत्पादन यानी अभ्रक के उत्पादन में नंबर वन रहा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत में छत्रक शैल कहाँ पाए जाते हैं? पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, थार मरुस्थल, सतपुड़ा पर्वत। जो छत्रक होते हैं ना, ये पवन द्वारा बनी हुई आकृति होती है। जो पवनें होती हैं, आपने देखा होगा ना रेगिस्तान में लाइनें लाइनें से बनी रहती हैं। तो जो पवनें होती हैं जब वो अपनी मिट्टी को जमाती हैं तब छत्रक जैसे एक आकृति बनाती हैं। ये पीजीटी लेवल का क्वेश्चन है, तो वो थार मरुस्थल भारत में पूछे तो भारत में तो मरुस्थल एक ही है, थार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उत्खात भूमि स्थलाकृति बैड लैंड टोपोग्राफी कहाँ की विशिष्टता है? चंबल घाटी की, तटीय क्षेत्र की, सुंदरबन डेल्टा की, कच्छ की खाड़ी। ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, उत्खात भूमि, तो ये आपकी चंबल घाटी में पाए जाते हैं उत्खात भूमि स्थलाकृति। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो बेमेल युग्म है उसको छाटिए। चाय असम में, हाँ जी चाय असम में होती है, मूंगफली बिहार में, नारियल केरल में, नारियल केरल में ही होता है, गन्ना यूपी, हाँ जी गन्ने के उत्पादन में यूपी फर्स्ट है, मूंगफली में आपका गुजरात फर्स्ट है ना कि बिहार, तो राइट इसका जो रोंग है फैक्ट वो मूंगफली वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से किस शहर में सड़क पर चलने वाले पंजीकृत वाहनों की संख्या सबसे अधिक है? Mumbai, Kolkata, Delhi, Chennai. Right answer Delhi. Delhi में पंजीकृत वाहनों की संख्या सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी मदद से स्थापित किया गया है? यूके की, यूएसए की, रूस की, जर्मनी की। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, भिलाई इस्पात केंद्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया? तो ये रूस की सहायता से स्थापित किया गया भिलाई वाला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय मरुस्थल को कहते हैं, सबको पता है भारत में थार मरुस्थल है, सीधा स्किप करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से किस स्थान पर विद्युत जल शक्ति से पैदा की जाती है। जो बिजली है वो जल शक्ति से पैदा की जाती है भारत ये किन स्थान पर? ने, नेवेली नेवेली एन्नोर तूतीकोरिन मैटूर। तो जो आपका मैटूर का बाँध है अब ये क्वेश्चन बनता है मैटूर का बाँध आपकी किस रिवर पर है? तो मुझे बताना मैटूर का बाँध अगर आपने मेरी वीडियो देखी है revision geography geography of India का जब मैंने revision कराया एक घंटे में उसमें मैंने मैटूर के बाँध के बारे में आपको बताया है। तो ये आपके लिए मैं मुझे कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दोगे आप मैटूर बाँध किस नदी पर है ठीक है? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन दीव एक द्वीप है। दीव एक द्वीप है, दमन से हटकर, गोवा से हटकर, गुजरात से हटकर, महाराष्ट्र से हटकर। तो दीव क्या है? एक द्वीप है गुजरात से हटकर। देखो दमन और दीव, दादर और नगर हवेली, दमन और दीव आता है ना उसमें दीव, तो दीव कहाँ है ये? ये आपका गुजरात से थोड़ा हटकर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? ये क्वेश्चन भी मैंने करवाया था, शिव शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी। तो किस पर है भाई ये? कावेरी पर है। शिव समुद्रम जलप्रपात आपका कावेरी नदी पर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से किस नगर को अधिकतम अंतरिक्ष विकिरण प्राप्त होता है? चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली। तो किसको प्राप्त होता है? चेन्नई को अधिकतम अंतरिक्ष विकिरण प्राप्त होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, नीलगिरी पहाड़ियों में पेड़ की सामान्य जाति है, यानी कौन सी जाति के पेड़ हैं वहां पर नीलगिरी की पहाड़ियों में? नीलगिरी की पहाड़ियां जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट आपस में मिलते हैं भारत के, साल के हैं, चीड़ के हैं, यूकेलिप्टिस के हैं या सागौन यानी टीक के हैं। तो जो यूकेलिप्टिस के जो पेड़ हैं नीलगिरी की पहाड़ियों में है, उसके अलावा ये टीक के पेड़ एक बार एग्जाम में पूछे गए थे, टीक के पेड़ मध्य प्रदेश में ज़्यादा मिलते हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है question number twenty two, Konkan railway जोड़ती है गोवा और मंगलूर को, रोहा और मैंगलूर को, कन्याकुमारी और मैंगलूर को, कन्याकुमारी या मुंबई को। तो कोकण रेलवे किसको और किसको जोड़ता है? रोहा से मैंगलूर को, याद रखना रोहा से मैंगलूर को, 760 किलोमीटर लंबा। भारत के उत्तरी मैदानों की मिट्टी सामान्यतः कैसे बनी है? तलावचन द्वारा, तलोचन द्वारा, स्वस्थानीय अपक्षयन द्वारा या अपरदान अपरदन द्वारा। तो सबको पता है जो उत्तरी भारत का विशाल मैदान है नदियों द्वारा लाई गई मिट्टियों के बिछाने से बना है, तो तलो उचन द्वारा, यानी तल पर मिट्टी की परत जमा दी तो तलो उचन द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी ऐसी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती? गंगा, गोदावरी, महानदी, ताप्ती। तो देखो गंगा डेल्टा बनाती है सुंदरवन का, गोदावरी, महानदी, ताप्ती। अब यहीं पे आ गया है आपका ताप्ती। ताप्ती आपकी डेल्टा नहीं बनाती, ताप्ती क्या बनाती है? ज्वार नद मुख बनाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन इज ट्वेंटी फाइव, निम्न में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? देखो अब यहाँ पे गुजरात आ गया है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, आंध्र प्रदेश। तो आपका राइट आंसर रहेगा गुजरात। यहाँ पर आंध्र प्रदेश राइट नहीं होगा क्योंकि सबसे लंबी भारत में गुजरात की तटीय रेखा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। कौन सा दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में? दर्रे आपने पढ़े हैं मेरी Geography of India की एक घंटे की revision में। शिपकिला, जोजिला, नाथुला, जलेपला। तो मैंने आपको वहाँ पे बताया भी था कि भाई जो नाथुला और जलेपला है ये दोनों के दोनों दर्रे आपके सिक्किम राज्य में पड़ते हैं, ठीक है। और आपका पीर बनी जो कारा, मैंने ट्रिक भी बताई थी इसमें, ये जो यानी जो जिला आपका जम्मू कश्मीर में पड़ता है, तो शिप किला, शीप रो बारा, शिप किला आपका कहाँ पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्न में से कौन सा भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह है या पतन है? कांडला, विशाखापट्टनम, करिकल, पांडिचेरी। तो ध्यान रखना पूर्वी तट की पूछी है तो देखो विशाखापट्टनम पूर्वी तट पर है आपके, तो जो विशाखापट्टनम रहेगा इसका आंसर पूर्वी तट के एक प्रमुख बंदरगाह है। और विशाखापट्टनम से एक और चीज़ याद रखना, जहाज़ों की मरम्मत की जो सुविधा है, ठीक है, जहाज़ों को यानी ठीक करने की, उनकी टूट फूट ठीक करने की जो सुविधा है वो आपके पूर्वी तट पर विशाखापट्टनम में ही है, आंध्र प्रदेश में है विशाखापट्टनम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, असम राज्य में काम कर रही तेल परीक्षणशालाओं यानी रिफाइनरी जो है उनकी संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार। बढ़िया क्वेश्चन है भाई, याद रखना। असम राज्य में चार रिफाइनरी है। असम एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे पहला तेल का कुआं खोदा गया था। कब? डिगबोई में। डिगबोई में तेल का कुआं खोदा गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, मुख्य आयरन और स्टील उद्योग किस पठार में स्थित है? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है भाई। दक्कन के में, मालवा के में, तेलगा, तेलंगाना में, छोटा नागपुर। तो जो छोटा नागपुर पठार है इसे भारत का रूर भी कहते हैं। भारत के अधिकतर आयरन कंपनीज और स्टील उद्योग छोटा नागपुर पठार पर ही स्थित है। आप इसको याद रखना अच्छी तरह से, छोटा नागपुर पठार को, ठीक है। राजमहल की पहाड़ियों का भी पार्ट है छोटा नागपुर पठार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में से किस नदी का स्रोत भारत से बाहर है? ब्रह्मपुत्र, ब्यास, रावी, झेलम। देखो ब्यास, रावी, झेलम तीनों के तीनों भारत से ही निकलती है, जबकि ब्रह्मपुत्र मानसरोवर झील के निकट से निकलती है आपकी, ठीक है। तो ये भारत से बाहर तिब्बत से निकलती है ब्रह्मपुत्र, इसीलिए तिब्बत में इसे सांगपो के नाम से जाना जाता है, यानी शुद्ध करने वाली, पवित्र करने वाली कौन सी रिवर? ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है? Arakan Yoma, Sulaiman, Salt Range, Pir Panjal. अब देखो कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है। सुलेमान और सुलेमान आपकी पाकिस्तान में पड़ती है। अराकान योमा ये भी भारत में नहीं पड़ती। साल्ट रेंज पाकिस्तान में ही है साल्ट रेंज, पर पीर पंजाल भारत में है। पीर पंजाल जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश में इसका आता है पीर पंजाल का पार्ट, ठीक है। तो ये भारत में पीर पंजाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारतीय तट रेखा की लंबाई कितनी है? उनचास सौ, सत्तावन सौ, पिचहत्तर सौ, तिरासी सौ। तो पिचहत्तर सौ। वैसे अगर एग्जैक्ट की बात करें ना भाई, तो भारत की तट रेखा की लंबाई सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर है, ठीक है।
अब बट यहाँ पर अभी ऑप्शन में दे रखा है पिचहत्तर सौ नियर अबाउट, तो हम नियर अबाउट वाले को टिक करेंगे तो राइट आंसर रहेगा पिचहत्तर सौ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, सिंधु नदी का उद्गम होता है हिंदू कुश पर्वतमाला से, हिमालय पर्वतमाला से, कराकोरम पर्वतमाला से या कैलाश पर्वतमाला से। तो जो सिंधु नदी है वो कहाँ से निकलती है आपकी? कैलाश पर्वतमाला से। सिंधु नदी भी भारत से नहीं निकलती, भारत से बाहर कैलाश पर्वतमाला से निकलती है सिंधु नदी। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, देश के निम्नलिखित समूहों में से किसके साथ अरुणाचल प्रदेश की सांझी सीमा है? भूटान के साथ बांग्लादेश और चीन, म्यांमार, बांग्लादेश और चीन, भूटान, चीन और म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। तो देखो एक तो भूटान के साथ तो ही पड़ती ही पड़ती है भारत की, सॉरी अरुणाचल प्रदेश की। अरुणाचल प्रदेश के ऊपर क्या है? चीन है, और साइड में क्या है? म्यांमार है। ठीक है, तो भूटान, चीन, म्यांमार, इन तीनों कंट्रीज के साथ अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है वो क्या है आपकी? सांझी है। तो आई थिंक आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे क्योंकि काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है, ठीक है। और आप अगर इनको करके जाओगे तो इनमें से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे क्योंकि पिछले एग्जाम से ही उठाए हुए क्वेश्चन हैं इस वीडियो में। तो केयरफुल होके देखना। टीजीटी, एसएसटी, एसएसटी का जो टीजीटी लेवल है और पीजीटी Geography दोनों के लिए ही बेनिफिट रहेगी ये वीडियो। उसके अलावा D triple S B, K V S, N V S जो भी एग्ज़ाम आप आगे देने वाले हो, जीके वाले जो एग्ज़ाम देने वाले हैं, केवल टीचिंग एग्ज़ाम के लिए नहीं, मैं ये कहूँगी कि जो जीके, जो जीके पढ़ना चाहते हैं, जीके के पेपर देना चाहते हैं S S S C, H S S C से रिलेटेड, तो उनके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल है, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना। अगर पसंद आई तो एक लाइक तो बनता ही है, इतनी मेहनत हम करते हैं तो थोड़ा एफर्ट आप भी कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को आगे ऐसे ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस लेने के लिए, ठीक है। तब तक के लिए मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू एनर्जी के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ, न्यू क्वेश्चंस के साथ। तब तक आप पढ़ते रहो और भाई बेस्ट ऑफ लक आप सभी को, आपके जो भी डिफरेंट टाइप ऑफ एग्जाम्स हैं सबके लिए, ठीक है। तो thank you, thank you very much for watching this video.